गुड मॉर्निंग सभी को, कैसे हैं आप सभी? आई थिंक आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि सेशन चल रहा है अभी क्वेश्चंस का, तो आज जो सेशन है जीके के क्वेश्चंस का सेशन है उसको आगे बढ़ाते हैं। तो जो भी बस क्वेश्चंस आपको पढ़ाए जाएंगे उसको आप समझेंगे, थोड़ा सा सुनेंगे ध्यान से, एंड उसको क्या करेंगे, दिमाग में घुसा लेंगे, बिठा लेंगे, चाट जाएंगे उसको क्वेश्चन को। बस ये काम हमारा है कि हम एग्जाम के लिए इतना पढ़ेंगे, जो भी पूछेगा उसको जवाब दे के आएंगे, एग्जाम को फोड़ के आएंगे। ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हमारी मेहनत होगी, आपकी भी मेहनत होगी, हमारी भी मेहनत होगी। सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, sex ratio is calculated as. जो सेक्स रेशो है वो कैसे निकालते हैं, किस हिसाब से उसको चीजें निकाली जाती हैं। तो यहाँ पे देखो सी ऑप्शन में यहाँ पे दिया है number of females per one thousand males in a country. एक हजार आदमी है और उस पर कितनी महिलाएं हैं, तो वो आपका निकलता है आपका सेक्स रेशो। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे वन का हो जाएगा, सी को आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, the meaning of the name Babur is. तो यहाँ पे जो बाबर शब्द है उसका मीनिंग क्या है यहाँ पे? तो बाबर शब्द आपको पता है हमारे यहाँ पे शेर होता है, शेर को हम क्या कहते हैं, बब्बर शेर कहते हैं, ये आपने सुना होगा। तो बब्बर ही बाबर समथिंग यहाँ पे आता है। तो लायन यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, टू का ए होगा। यहाँ पे लायन आपका मीनिंग होता है, शेर मीनिंग होता है। और शेर क्या होता है, बब्बर होता है। भाई साहब बाबर ने जितने भी युद्ध किए सब में जीत गए बाबर, चाहे वो खांडवा हो, चाहे वो घाघरा हो, चाहे वो चंदेरी हो, चाहे वो पानीपत का फर्स्ट हो, सारे युद्धों में बाबर जीत गए, सारे युद्धों में बब्बर बन गए, वो शेर बन गए, जबरदस्त इंसान थे भाई साहब। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। एंड मुगल्स के क्या थे, संस्थापक थे। मुगल्स हम पढ़ते हैं इतिहास में, हिस्ट्री में, तो वहां पे क्या संस्थापक का नाम आता है, तो बाबर ही आते हैं। इब्राहिम लोधी को पछाड़ देते हैं पानीपत के पहले युद्ध में और बन जाते हैं विजेता, स्थापना हो जाती है मुगल्स की। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने, in the second battle of Panipat in 1556 Akbar defeated. कहा कि जो दूसरा आपका युद्ध होता है पानीपत का दूसरा युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में अकबर ने किसको डिफीट किया भाई साहब, हेमू को, हेमू को डिफीट किया। सी ऑप्शन में यहाँ यहाँ पे हेमू दिए हुए हैं, हेमू आपके डिफीट हो जाते हैं। कैसे डिफीट होते हैं आपको याद होगा, थोड़ी कहानी पता होगी। आंख में तीर लग जाता है हेमू के, और हेमू क्या होता है, जीत रहे होते हैं, लेकिन अकबर जीत जाते हैं, क्योंकि हेमू की आंख में तीर लग जाता है, उससे क्या होता है, अकबर हार रहे होते हैं, लेकिन हारते हारते जीत जाते हैं, डिफीट हो रहे होते हैं बट जीत जाते हैं, क्योंकि किस्मत में उनको बनाना होता है, एक एम्पायर खड़ा करना होता है। नहीं तो यदि वो आपके युद्ध में डिफीट हो जाते हैं अकबर, तो क्या होता है, एम्पायर नहीं बन पाता और वो शासन नहीं हो पाता, वो नाम नहीं हो पाता, सत्ता चेंज हो जाती। लेकिन यहाँ पे हेमू आपके डिफीट हो गए और अकबर जीत गए। कैसे? हेमू की आंख में तीर लग गया है।
आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने। अकबर डाइड इन, अकबर की मौत हो जाती है कब? 1605 में आपकी अकबर की मौत हो जाती है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, फोर का आपका सी हो जाएगा। जितने भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे एकदम जबरदस्त क्वेश्चन है, सारे फेमस क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकते हैं, बस ध्यान से सुन लेना, बिठा लेना दिमाग में। आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। Indian Penal Code came into operation in, कहा इंडियन पीनल कोड कब ऑपरेशन में आता है? ध्यान रखना है आपको, दो बातें ध्यान रखनी है। 1860 में पीनल कोड बन जाता है, बट इंप्लीमेंट होता है, लागू होता है अठारह से। तो यहाँ पे पूछा है ऑपरेशन में कब से आया है, तो अठारह कहां पे दिया है? डी में दिया है। अठारह में बन के तैयार हो गया है, लेकिन ऑपरेशंस में कब से आया है? डी ऑप्शन अठारह से आया। ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। अठारह में बन के तैयार हो गया बट लागू हुआ है अठारह में। डी ऑप्शन एग्जैक्ट सही यहाँ पे जवाब हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। Which was described by Doctor B R Ambedkar as the heart and soul of the constitution. कहा जो अंबेडकर साहब थे उन्होंने कौन से आर्टिकल को, कौन से फंडामेंटल राइट को, कौन से आर्टिकल को कहा है कि वो आत्मा है संविधान की, वो आपका हार्ट एंड आपका सोल है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का। तो बात करें किसकी हम बात करते हैं, तो यहाँ पर बात होती है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज की, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो आपका छठवां फंडामेंटल राइट है, जो राष्ट्र का फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल थर्टी टू है, आर्टिकल थर्टी टू है। ध्यान रखना है आपको, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। थर्टी टू कहता है कि भाई यदि आपके किसी भी फंडामेंटल राइट को नुकसान पहुंचा है तो आप सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो एंड वो आपको सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपका फंडामेंटल राइट वापस दिलवा देगा आपको। तो आपका सिक्स का यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा। आते हैं सेवन पर। कहा a federal structure of for India was first put forward by the, कहा जो फेडरल ढांचा है इंडिया का, फेडरल ढांचा का मीन्स होता है कि संघात्मक ढांचा आप हिंदी में कह सकते हो। मीनिंग क्या है कि आपके देश में जो शक्तियां हैं वो डिवाइडेड हैं एंड उसको ही आप फेडरल स्ट्रक्चर कहते हो। कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट है, कुछ स्टेट गवर्नमेंट है, कुछ आपका पीएम है, प्रेसिडेंट है, ये सबके पास शक्तियां बटी हुई हैं। लेकिन जब इमरजेंसी अप्लाई होती है तो सिस्टम यूनिटरी हो जाता है, एकात्मक ढांचा बन जाता है एंड राष्ट्रपति के हाथों में शक्तियां पहुंच जाती हैं। तो पूछ रहा है फेडरल जो स्ट्रक्चर है वो कब आता है देश के सामने, पहली बार कब प्रेजेंट होता है? तो एक्ट ऑफ 1935, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 अंग्रेज लेके आए थे, उसमें इसकी बात हुई थी सबसे पहले। तो यहाँ पे सेवन का आपका डी ऑप्शन हो जाएगा सही सही। एट पे आ गए हैं। When was our national anthem first sung and where, कहा जो नेशनल एंथम है, नेशनल एंथम सबसे पहले कहां पे गाया गया था, कौन सी जगह पर गाया गया था? कुछ बच्चों को यही कंफ्यूजन होता है, नेशनल एंथम क्या होता है, नेशनल सॉन्ग क्या होता है, राष्ट्रगान क्या है, राष्ट्रगीत क्या है। तो मैं आपको बता दूं एंथम क्या होता है आपका जनगण मन, जनगण मन आपका क्या है, एंथम है। एंड सॉन्ग क्या है, जो वंदे मातरम है वो आपका सॉन्ग है, राष्ट्रगीत है। तो नेशनल एंथम क्या है आपका, जनगण मन है, वो राष्ट्र राष्ट्रगान, राष्ट्रगान एंथम का मीन्स गान है, एंथम का मीन्स गान है, ध्यान रखना, दिमाग में बिठा देना। एंथम का मीन्स गान है, राष्ट्रगान क्या है, जनगण मन। एंड जो आपका नेशनल सॉन्ग है वो क्या है, राष्ट्रगीत है, क्या है, वंदे मातरम है। दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है।
जो आपका राष्ट्रगान है उसको लिखा है टैगोर साहब ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। एंड जो राष्ट्रगीत है उसको लिखा है किसने? आपके बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है उसको। तो यहाँ पे थोड़ा सा दोनों बातें आपको बताती हैं। यहाँ पे पूछा है ना जो राष्ट्रगान है सबसे पहले कहाँ पे गाया गया था, तो यहाँ पे कलकत्ता का जो सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वहां पे सबसे पहले गाया गया था 1911 में, 27 दिसंबर 1911 को आईएनसी का सेशन हुआ था, इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक बैठक होता है, वहां पे इसको गाया जाता है। एट का डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, एट का यहाँ पे है डी आपके सामने। आ गए हैं नाइन पर, who was the commander in chief of Akbar. Akbar की एक और क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है, कमांडर इन चीफ जो थे कौन थे अकबर के? बैरम खां। आपको याद होगा अकबर का जो संरक्षण था वो कौन था? बैरम खां था। तो बैरम खां ही सारा वो चीजें उन्होंने संभाला, चाहे वो बचपन में थे, छोटे थे अकबर, चाहे वो थोड़ा सा बड़े हो गए और उनके सेनापति के रूप में रहे, पहले संरक्षक के रूप में रहे थे। हुमायूं ने इनको सौंपा था कि भाई तुम मेरे बेटे को संभालो, क्योंकि हुमायूं को बहुत भागना पड़ा था। जब शेरशाह सूरी के साथ युद्ध किया हुमायूं ने तो उसको भागना पड़ा, अफगानिस्तान में जाके छिप गया। एंड उसको जब संरक्षण बना के गया किसको? बैरम खां को। किसका? अकबर का, अपने बेटे का। कहा कि मेरा बेटा महान शासक बनेगा, मेरा बेटा एक दिन कुछ महान बनेगा, उसको तुम संभालो, क्योंकि राजा का बेटा था, उसको बैरम खां के साथ सुपुर्द कर दिया किसने? हुमायूं ने। एंड यहाँ पे नाइन का ऑप्शन डी हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर, who was the greatest ruler of Mughal empire. सबसे महान शासक मुगल्स में कौन थे? तो यहाँ पे आंसर कौन हो जाएगा? अकबर हो जाएगा, अकबर हो जाएगा। अकबर बहुत महान, बहुत जबरदस्त इंसान, आपको पता है नाइन मिनिस्टर्स थे, नौ के नौ नवरत्न इनके पास थे। एंड चाहे वो तानसेन हो, चाहे वो आपके जितने भी महान महान चीज जो बंदे पर्सन थे वो इनके पास थे। आगे तानसेन से एंड बीरबल से भी कुछ आगे दिया हुआ है, तो बीरबल भी थे इनके पास, तानसेन भी थे, राजा टोडरमल, राजा मानसिंह, ऐसे नौ इनके पास जबरदस्त बंदे थे। आपको पता है यदि एम्पायर खड़ा करना है तो क्या होना चाहिए? जबरदस्त आपके पास दिमाग होना चाहिए, बंदे आपके पास जबरदस्त होने चाहिए, तभी आप एक बड़ा एम्पायर खड़ा कर पाओगे। तो मीन्स दिमाग जबरदस्त होंगे, बंदे जबरदस्त होंगे, आदमी आपके पास जबरदस्त होंगे, अच्छे होंगे, दिमागी होंगे, तो आपको वो कुछ नया बना के देंगे, कुछ नया करेंगे, आपका जो साम्राज्य है वो बढ़ेगा। वही अकबर ने भी किया, नाइन बुद्धिमान जबरदस्त इंसान अपने पास बैठा दिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ गई, the most famous musician at the court of Akbar. यहाँ पे देखो मैंने पीछे भी कहा था, क्या है सी ऑप्शन यहाँ पे रामतनु पांडे। कौन है? तानसेन है भाई साहब, तानसेन है। तानसेन कहाँ पे थे? एमपी में, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में थे। मध्य प्रदेश में जगह है ग्वालियर, ग्वालियर में एक किंग थे, उसके पास थे, वहां से पहुंचते हैं किसके पास? अकबर के पास। यहाँ पे किंग होता है, वहां से पहुंच जाते हैं। तो ध्यान, अभी एक क्वेश्चन आया भी था आईबीपीएस पीओ में क्वेश्चन पूछा था, अभी आपका एक समारोह हुआ था, एक फंक्शन हुआ था यहीं पे एमपी ग्वालियर में ही हुआ था, यहाँ से क्वेश्चन आईबीपीएस पीओ मेंस में पूछा था। अभी दो आपका एक महीना दो महीना हुआ है उसको, आईबीपीएस पीओ का एक महीना ही हुआ है अभी, तो वहां से क्वेश्चन आया था। यहाँ पे 11 का सी ऑप्शन ऑप्शन यहाँ पे हो गया है। 12 पे आ गए हैं, in which state is the literacy rate of of women the highest. कहा कि कौन सा राज्य है, कौन सा स्टेट है जहां पे जो साक्षरता है, जो एजुकेशन है वो सबसे ज्यादा है महिलाओं में। तो आप कौन हो जाएगा? कॉमन क्वेश्चन है, बहुत फेमस क्वेश्चन है। 12 का एक, केरल में बहुत ज्यादा एजुकेशन है, जबरदस्त शिक्षा है, चाहे वो मेल्स की बात करें चाहे फीमेल्स की। 13 पे आ गए हैं, what is the name of Akbar's biography. Akbar की जो जीवनी है, जो आपकी उसकी जीवन की ये सारी इंसिडेंट्स है, वो कौन सी किताब में लिखी गई हैं, किताब का नाम क्या है? अकबर नामा, अकबर नामा, अकबर नामा। तो आपको पता है कि बहुत फेमस किताब है, किसने लिखी है आप मुझे फटाफट से कमेंट में बताओगे कि लिखा किसने है, बहुत फेमस है कि इन्होंने लिखा है। आते हैं 14 पर, how many articles are there in the Indian constitution originally. यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना है। यहाँ पे एक शब्द यूज किया ओरिजिनली। ओरिजिनली के मीन्स वो कह रहा है कि 1950 की बात कर रहा है, 1950 1950 की बात कर रहा है कि 1950 में जब संविधान लागू हुआ था, अप्लाई हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तो आपका कितने आर्टिकल्स थे उस समय? 395 थे। 395 ए ऑप्शन में 395 दिया, 395 दिया हुआ है। ये आपको थोड़ा सा मैं एक दो बातें और बता दूं, अभी भी 395 ही संख्या, 395 संख्या है जो ओरिजिनल संख्या है, लेकिन उसकी पार्ट कर दी, कुछ उसमें चीज जोड़ दी है। जैसे मैं पंचायतों की बात करूं, 243 आपका ए से ओ तक जोड़ दिया है, फंडामेंटल ड्यूटीज इक्यावन ए में जोड़ दिया है, राइट टू एजुकेशन 21 ए में जोड़ दिया, तो ऐसे ए बी सी डी उनके अंदर जोड़ दिए हैं, लेकिन संख्या क्या है ओरिजिनली अभी भी आज भी 395 ही है, बट यदि टोटल जोड़ेंगे तो आपके 464 के आसपास हो जा रही है आर्टिकल, लेकिन संख्या क्या है 395 ही आज भी है। लेकिन यहाँ पे 1950 की बात की है, ओरिजिनली पूछा है कि स्टार्टिंग में कितने आर्टिकल थे। आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर, what does the name Akbar means. Akbar का मीनिंग क्या होता है? तो अकबर का जो मीनिंग होता है वो ग्रेट होता है, महान होता है, और सही बात है कि महान भी थे, जबरदस्त राजा थे, जबरदस्त किंग थे। 16 पे आ गए हैं, which device is used to measure very low temperature of objects. कौन सा डिवाइस है जिससे हम मापते हैं, बहुत ही कम तापमान को मापते हैं? तो ए ऑप्शन में यहाँ पे कायरोमीटर दिया है, तो कायरोमीटर से हम बहुत कम तापमान को माप लेते हैं। 16 का ए यहाँ पे हो गया है। 17 पे आ गए, who was the first Indian woman to scale Mount Everest. Mount Everest पे चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी, पहली इंडियन महिला कौन थी? बचेंद्री पाल थी, पहली महिला, पहली भारतीय महिला थी वो आपकी। 17 का ए यहाँ पे हो जाएगा। 18 पे आ गए हैं, how many bones present in human ears. जो आदमी का कान है उसमें कितनी हड्डियां होती हैं। यहाँ पे ईयर्स कहा है, मींस दोनों कानों की बात कर रहा है वो, एक कान में तीन हड्डियां, दो में कितनी हो जाएंगी? छह हड्डियां हो जाएंगी भाई साहब। छह ऑप्शन कहाँ है? ए में दिया है छह ऑप्शन यहाँ पे, तो अट्ठारह का हो जाएगा, एटीन का हो जाएगा ए आपके सामने। आ गए हैं नाइनटीन पर। At Barren Island the only active volcano in India is situated in. कहा देखो इंडिया के पास अकेला एक ही ज्वालामुखी है, उसका नाम क्या है? बैरन आइलैंड उसका नाम है। पूछ रहा है कहां पे है भाई, कहां पे है, कौन सी जगह में है? अंडमान आपका, अंडमान आपका जो है वहां पे आपका मौजूद है। ट्वेंटी पे आ गए हैं। ट्वेंटी में कहा the method of impeachment of the president of India is adopted from. कहा जो इंपीचमेंट का, जो राष्ट्रपति को हटाने का जो इंपीचमेंट है वो कहां से हमने लिया है, कौन से देश से हमने लिया है। अब मुझे फटाफट से आप कहां पे बताएंगे कमेंट में कि आर्टिकल कौन सा है, राष्ट्रपति का इंपीचमेंट आर्टिकल कौन सा है, ये आपकी जिम्मेदारी है, आप मुझे कमेंट में फटाफट से बताओगे। तो यहाँ पे जो राष्ट्रपति का इंपीचमेंट है वो कंसेप्ट आता है कहां से, यूएसए से आता है। यूएसए कहां पे दिया है, ऑप्शन ए में दिया हुआ है। ट्वेंटी वन पे आ गए हैं। Which of the following states has the lowest literacy rate. कहां पे कौन सा राज्य है हमारा जहां पे सबसे कम साक्षरता है, तो कहां पे है, सी ऑप्शन है यहाँ पे बिहार में सबसे कम साक्षरता है। ट्वेंटी टू पे आ गए। In India the concept of single citizenship is adopted from. कहा सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता, आपके पास जो आपके इंडिया में नागरिकता है, सिटीजनशिप है, वो कहाँ की है, इंडिया की है, ना कि पंजाब की, ना कि यूपी की, ना कि बिहार की, तो इंडिया की है आपके पास सिटीजनशिप। एंड सिटीजनशिप में बहुत सारी बातें हैं कि अब क्या हंगामा है, सीएए है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, बहुत सारी बातें हैं। अब उसमें भी वो चैप्टर है, पॉलिटी का हिस्सा है। बस मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ सिंगल सिटीजनशिप का जो कंसेप्ट है वो कहाँ से आता है, तो वो आता है ब्रिटेन से। एंड ब्रिटेन यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे एग्जैक्ट दिया है इंग्लैंड, तो इंग्लैंड ऑप्शन यहाँ पे 22 में ए। यूएसए में आपका क्या होती है, दो सिटीजनशिप होती है, सेंटर की भी एंड स्टेट की भी, तो यूएसए यहाँ पे नहीं होगा, ऑप्शन होगा ए, 22 का ए हो जाएगा। 23 पे आ गए, which is called the lake district of India. Lake district of India किसको कहते हैं इंडिया में भाई साहब, नैनीताल को कहते हैं। नैनीताल ऑप्शन ए दिया हुआ है, 23 का ए आपका यहाँ पे हो जाएगा। The term greater India denotes, जो आपके शब्द है ग्रेटर इंडिया वो क्या बताता है, तो आपका जो इंडिया है वो जबरदस्त महान है। क्यों महान है? संस्कृति बहुत टाइप की है देश में, आपकी सभ्यताएं बहुत टाइप की, धर्म बहुत टाइप के हैं। तो क्या है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, जैनिज्म है, बुद्धिज्म है, यहूदी है, पारसी है, सब मिले हुए हैं, सब मिक्स है। तो यही क्या है, बहुत ज्यादा कल्चरल बायोडाइवर्सिटी है। कल्चरल आपकी जो आपकी डाइवर्सिटी यहाँ पे मौजूद है, बायोडाइवर्सिटी नहीं कहोगे, बायो का मीन्स होता है पेड़ पौधे, बात करेंगे पेड़ पौधे भी आपके देश में बहुत ज्यादा हैं, वनस्पति बहुत ज्यादा है, एनिमल्स बहुत ज्यादा हैं। यहाँ पे क्या है, कल्चरल डाइवर्सिटी, संस्कृति बहुत टाइप की है। तो बी ऑप्शन 24 का बी आपका यहाँ पे हो जाए। 25 पे आ गए, which of the following state is surrounded by Bangladesh from three sides.
बांग्लादेश से आपका जो है तीन साइड से घिरा है, कौन सा राज्य है इंडिया का? तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा त्रिपुरा। त्रि माने क्या होता है? तीन। त्रि माने क्या होता है? तीन। तो त्रिपुरा जो है तीन साइड से कहां से घिरा है? बांग्लादेश से घिरा हुआ है। ऐसे भी आप याद कर सकते हो कि त्रिपुरा माने त्रि माने तीन होता है, त्रि माने तीन होता है, एंड ये जो आपका राज्य है वो तीन साइड से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो 25 क्वेश्चन का जो सेशन है वो यहाँ पे खत्म हो गया है। आज इतना ही रखते हैं। आपने समय दिया कीमती, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.